आज हम इस बजाज रूम हीटर का प्रैक्टिकल करके देखेंगे, इसमें क्या क्या होता है और ख़राब होता है तो हम कैसे रिपेयर करते हैं। सबसे पहले ये समझ लीजिए कौन सा हीटर है, बजाज रूम हीटर है, ठीक है। ये देखिए बजाज का रूम हीटर है। इस रूम हीटर में कितनी डिटेल डली होंगी देखिए, कितने का है ये 2000 वाट का बजाज का रूम हीटर है, ठीक है। अब इसमें दिक्कत ये आ रही है कि ये चल रहा है मगर इसका फ़ैन नहीं चल रहा है। तो इसको खोलने के लिए आपको ये वाला ऐसे बाहर खसका के और ऐसे उठा लेना है, ठीक है। ये देखिए ये उठ जाएगा कुछ इस तरीके से। आपको सामने इसकी वायरिंग दिखने लगी होगी पूरी अंदर से। अब इसको खोलने के लिए हम और भी चीज़ें देखते हैं। अभी क्या किया हमने, इसको पूरा खोल लिया। पूरा खोल के हम देखते हैं अब इसको प्लग लगा के, इसको प्लग लगा के देखेंगे इसमें दिक्कत क्या आ रही है, ठीक है। रिपेयरिंग अपन इसका पूरा करेंगे। देखिए मोटर इसकी फ्री है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी हम वायरिंग समझाएंगे आपको। देखिए वायरिंग में कुछ भी नहीं है। एक ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, थोड़ा अच्छे से जूम करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे आपको 1, 2 और ये 3 कॉइल हैं इसमें। यानी देखिए ये नट के पास आपको 1, 2, 3 नट दिख रहे होंगे, ये हमारे कॉइल के ये तीनों यहाँ पे गए। देखिए एक ये हमारा यहाँ पे आ गया और दो ये यहाँ पे आए, ठीक है, ये रहे हमारे। और एक मैन हमारे स्विच को यहाँ से मिला और यहाँ से एक गया फैन को, ठीक है। अब इसको हम समझते हैं इसमें दिक्कत क्या आ रही है। इसकी स्प्रिंग भी थोड़ी हमको ढीली सी लग रही है। हम इसको चेक करते हैं, ये चल नहीं रहा है बोल रहे हैं। अभी क्या किया हमने, इसको चालू करके देखा। हमने इसको चालू करके देखा तो ये हीटर है ना, ये वाले, देखिए यहाँ पे कनेक्शन तो आ रहा है ये, मगर इसमें रिटर्न भी जा रहा है। ये देखिए रिटर्न जो आ रहा है ना, इस वाले वायर पर रिटर्न नहीं आना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, हमारा यहाँ से वायरिंग में दिक्कत आ रही है इसकी में, ये गर्म नहीं कर रहा है। एक बार आप ये थर्मोस्टेट भी देख लें, इसको दबा के ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ तक थर्मोस्टेट तक सप्लाई, आप देखिए यहाँ से थर्मोस्टेट तक सप्लाई ये आ रही है और थर्मोस्टेट आउट भी कर रहा है। हमारा थर्मोस्टेट सही है, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, थर्मोस्टेट के बाद हमारी यहाँ पे एक कॉइल पे यहाँ भी सप्लाई आ रही, ये दूसरी कॉइल पे यहाँ पे भी आ रही, और तीसरी यहाँ इस तरफ है, यहाँ पे भी हमारा टेस्टर चल रहा है, और ये हमारा न्यूट्रल इस पे भी आ रही है, यानी इस पे हमारी सप्लाई नहीं आनी चाहिए। इसका मतलब या तो ये स्प्रिंग ब्रेक हुई है या ये हीटर के कहीं से तार के स्विच के ब्रेक हुए हैं, ठीक है। अभी देखते हैं हम इसको चला के, ठीक है, चल रहा है। अब इसकी वायरिंग देखें। अब क्या करेंगे, हम इसकी वायरिंग समझेंगे। देखिए वायरिंग में सबसे पहले हमारे फेज़ न्यूट्रल यहाँ पे आए इसके, ठीक है। ये फेज़ न्यूट्रल रहे और ये हमारा न्यूट्रल क्या है यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, न्यूट्रल यहाँ से सीधा आया, ये हमारे इस हीटर के यहाँ पे चला गया, ठीक है। यानी हीटर के जो पॉइंट पे हमको ले जाना, इससे चल के आया ये और ये कहाँ गया हमारे हीटर के अंदर। एक वायर हमारा यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, सब पे कॉमन होगा, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा न्यूट्रल का काम ख़त्म हो गया। यहाँ से एक वायर और देखिए न्यूट्रल किसको दिया हमने, एक इस मोटर को दे दिया, यहीं से उठा के सीधा इनने यहाँ से दो तार आए हैं, ठीक है। तो एक ये न्यूट्रल अपने पंप इसकी मोटर को यहीं से दे दिया और एक दे दिया हीटर को, ठीक है। न्यूट्रल का हमारा काम यहाँ हो गया ख़त्म, ठीक है। अब क्या फेज़ की बारी आती, फेज़ यहाँ से चलेगा, इस थर्मोस्टेट में आएगा, थर्मोस्टेट से होते हुए कहाँ जाएगा, इसके आउटपुट में। ये थर्मोस्टेट जैसे टेम्परेचर आएगा वो गिरा देगा, और यहाँ से फिर ये कहाँ गया, इस स्विच के अंदर। देखिए इस स्विच में ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। यहाँ से आया और यहाँ से एक लूप लगा के यहाँ स्विच को दे दिया। ये स्विच को किस लिए दिया इसने, इस पंखे के लिए, ठीक है। ये देखिए पंखे का वायर ये यहाँ पे लगा हुआ, एक और जो काला वायर आया ये, ठीक है। तो अपने यहाँ तक तो क्या हो गया, अपना ये मैन इसमें आया और ये चला गया कहाँ पे, अपने पंखे के लिए। और इसके तीन वायर आए, देखिए एक वाला कहाँ गया, इसके नीचे लगा हुआ है, यहाँ से निकल के ये स्विच के नीचे लगा हुआ है। और दूसरा वाला आपको दिख रहा होगा ये यहाँ से जो बीच में से निकला है ये वाला, ये चल के कहाँ गया, इसी के ऊपर वाले में। और तीसरा वाला जो आपको दिख रहा होगा वो इसके साइड वाले में गया, ठीक है। इसकी वायरिंग आपको समझ में आ गई। इसमें दिक्कत क्या थी, देखिए ये कसते टाइम इसमें वायरिंग ऐसे कट गई थी, तो क्या हो गया था, इसका जो था ना सिस्टम वो काम नहीं कर रहा था। मगर हम इसमें एक चीज़ और करेंगे, ये पंखा है ना, ये डायरेक्ट कर देंगे। डायरेक्ट क्यों कर देंगे, क्योंकि अब ये थर्मोस्टेट के थ्रू है। थर्मोस्टेट थ्रू रहेगा तो क्या होगा, जैसे टेम्परेचर आया तो ये कट हो जाएगा और ये स्प्रिंग भी कट हो जाएंगी, मगर ये तुरंत गर्म ही गर्म कट हो जाएंगी, तो ये इसीलिए ढीली पड़ गई। देखिए ये ढीली ढीली दिख रही है ना आपको, लुस्त सी, ये क्या गर्म में एकदम ये बंद हो जाता है पंखा, जैसे कट हुआ तो ये बंद हो जाएगा। मगर ऐसा नहीं करना, अपन को डायरेक्ट दे देंगे कि अपना हीटर कट हो जाए तो पंखा चलता रहे, ये हमारी स्प्रिंग ख़राब ना हो, ठीक। पंखा डायरेक्ट करने के लिए कुछ नहीं करना, ये वाला वायर हम कट करके सीधा यहाँ लगा देंगे बस। अब देखिए हमने क्या किया, पंखे के ये दो वायर थे, एक ये वाला है और एक ये वाला, ये दोनों वायर आपको हाथ में दिख रहे होंगे। एक हम डायरेक्ट लगा देंगे या न्यूट्रल के साथ ऐसे, और एक लगा देंगे फेस के साथ। तो ये हमारी स्प्रिंग जो ख़राब हो रही थी वो नहीं होंगी अब। अब हम इसको चालू करके देखते हैं। चालू करके देखेंगे तो हमारी स्प्रिंग भी चलना चाहिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा नहीं, ये वायर कटा हुआ था, वायर कट के थोड़ा सा इसमें वायरिंग की प्रॉब्लम थी। वायरिंग हमने सब अलग अलग करके चेक कर ली और आपको समझ में भी आ गई होगी, ठीक है। चालू करते हैं। क्या ये हमारा हो गया रूम हीटर पूरा रिपेयर। देखिए हम आपको समझाते हैं पहले क्या हो रहा था। हमारी सप्लाई आ रही थी यहाँ तक, देखिए ये थर्मोस्टेट से निकली, ये देखिए आ रही, यहाँ से निकली यहाँ आ रही। और पहले हमारी क्या इस रिटर्न दिख रही है आपको, ये न्यूट्रल यहाँ पर टेस्टर जल रहा था, देखिए ये है ना, यहाँ जल रहा था, अब नहीं जल रहा। अब हमारे यहाँ हीटर पे जल रहा है, ये देखिए ये हीटर पे जल रहा है यहाँ पर देखिए, पहले दोनों जगह जल रहा था, अब देखिए ये यहाँ पे बिल्कुल एकदम सही जल रहा है, ठीक है। तो ये हमारा दोनों जगह क्या हो रहा था, हमारा इसमें हो रहा था न्यूट्रल ब्रेक, और इसकी ये पूरी वायरिंग है, ठीक है। अब इसमें हमारी जो स्प्रिंग है ना वो ख़राब नहीं होगी। देखिए हल्की हल्की सी आपको लाल दिख रही होंगी, वो भी लाल दिखना बंद हो जाएंगी। वो क्यों हो जाएंगी, ये ढक्कन लग जाएंगे तो इसको फ्लो सीधा मिलेगा। आपको हीटर की वायरिंग पूरी समझ में आ गई होगी, आशा करता हूँ। धन्यवाद सर।